हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और आज दोस्तों Mankind Pharma की लिस्टिंग पे बात करेंगे, आगे के मूव के बारे में बात करेंगे। सो आज Mankind Pharma की लिस्टिंग अपने आप में काफ़ी ज़बरदस्त हुई है। 20% के प्रीमियम के साथ मार्केट्स में Mankind Pharma की लिस्टिंग हुई है, जो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है, क्योंकि जिस तरह की लिस्टिंग आज बाज़ार में देखने को मिली Mankind Pharma की, उसने काफ़ी ज़्यादा मूड माहौल चेंज किया है आईपीओस के अंदर। लेकिन सबसे बड़ी बात यही है कि एक लार्जली पूरे ओएफएस होने के बावजूद इस प्रकार का बढ़िया listing, more than expected, more than anticipated listing अपने आप में देखिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया थी। और जिस तरह की लिस्टिंग हुई अपने आप में काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाला बात भी था, क्योंकि ये बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इसके अंदर सब्सक्रिप्शन जो रिटेल कैटेगरी का था वो फुल निकल के नहीं आया था। उसके बावजूद भी दोस्तों इस तरह का अगर कोई सब्सक्रिप्शन के बाद लिस्टिंग दिखाता है, ये अपने आप में काफ़ी मैसिव है, क्योंकि रिटेल का पोर्शन ज़रूर सब्सक्राइब नहीं हुआ था पूरे तरीके से, लेकिन जो क्यू आई बीज थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पैसा लगाया था और जो फैक्टर काफ़ी ज़्यादा प्ले हुआ और जिसके कारण आज आपने जो लिस्टिंग देखी वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मैसिव थी। सो फ्रेंड्स, बेसिकली जो आज Mankind Pharma की लिस्टिंग हुई वो वन मतलब जो क्लोजिंग हुई वो one four two two point three zero पे करीबन थ्री फोर्टी टू पॉइंट्स के आसपास की तेज़ी आपको Mankind Pharma में देखने को मिली। आ, एक बेहतर लिस्टिंग थी, क्योंकि कल मैंने जब लिस्टिंग स्ट्रैटेजी का वीडियो बनाया था उसमें भी एक ही बात आपको कही थी कि लिस्टिंग तो बढ़िया होने वाली है, इसकी तो एक्सपेक्टेशन आप करके चलिए। लेकिन ये बात भी अपने आप में काफ़ी सच है कि जिस तरह से दोस्तों मार्केट्स में ये लिस्ट हुआ और उसके बाद सिर्फ ऊपर जाता गया, 1422 पे दोस्तों अगर शेयर क्लोज हो रहा है और आज का दिन का हाई अगर 1430 का है, तो ये बात आप अपने आप में समझ सकते हैं कि किस तरह की बड़ी तेज़ी बन रही थी इसके अंदर लगातार एट दी एंड ऑल्सो। ऐसा नहीं कि कोई प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिली, इन्वेस्टर्स ने मुनाफा अपना बुक किया, क्योंकि ये बात भी अपने आप में इंपॉर्टेंट नोटिस करने वाली है कि इसमें ज़्यादा portion Q I B H N I का है, जो डेफिनेटली थोड़ा सा पेशेंस दिखा के IPO के अंदर पैसा लगाते हैं। लेकिन अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर निकल के आता है, क्योंकि जो लिस्टिंग हुई है वो अपने आप में दोस्तों बहुत इंप्रेसिव है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन एक जो सबसे बड़ा फैक्टर इसमें दोस्तों प्ले करेगा वो यही है कि वैल्यूएशंस क्या सही है। ये बात ध्यान रखिए दोस्तों कि अनडाउटेडली जो आज की लिस्टिंग है इसने पैसा बनाया इन्वेस्टर्स का, इन्वेस्टर्स ने काफ़ी मोटा पैसा बनाया। लिस्टिंग जो मान के चल रहे थे कि 1200 के ऊपर होगी, उसके बाद स्टॉक 1300 रुपये के ऊपर चला गया एंड क्लोजिंग जो है वो अपने आप में बिल्कुल आज के दिन के हाइस के आसपास देखने को मिली है। लेकिन एक बात दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर आप मेरे वीडियोस पहले भी देखे होंगे तो मैंने आपको यही कहा था, जिन लोगों ने भी इस IPO के अंदर पैसा लगाया कि लॉन्ग टर्म के बारे में अगर आपका विचार है तो इस IPO के अंदर पैसा आपको जरूर लगाना है। और जिन लोगों ने भी लॉन्ग टर्म के हिसाब से लगाया उन्होंने तो अनडाउटेडली आज अच्छा खासा पैसा बनाया है। लेकिन ये बात ध्यान रखिए कि जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म के हिसाब से पैसा लगाया था, मतलब मुझे सिर्फ लिस्टिंग गेन लेके निकलना है, तो क्या उन लोगों को निकल जाना चाहिए, ये आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा, राइट। तो ये बात ध्यान रखिए कि जिस तरह से आज तेज़ी देखने को मिली है, ये बात अपने आप में अब सच है दोस्तों कि इसके जो वैल्यूएशन है वो थोड़े से एक्सपेंसिव होना चालू हो गए।
वैल्यूएशन एक्सपेंसिव होना चालू हो गए तो ये बात ध्यान रखिए शॉर्ट टर्म के अंदर अगर आने वाले दिनों में, यानी हो सकता है कि कल या फिर परसों के अंदर, क्योंकि आज हो सकता है कि कोई थोड़ा बहुत बड़ा फंड पैसा डाल दे, तो हो सकता है कि थोड़ी बहुत तेज़ी कल देखने को मिल जाए शुरुआत में, लेकिन हो सकता है कि कल ही यहाँ पे गिरावट जो है वो हम नोटिस कर ले, यानी कल ही शेयर जो है वो यहाँ से गिरना चालू कर दे, बहुत ज़्यादा चांसेस है। उसके पीछे का रीज़न आपको साफ साफ मैं बता देता हूँ कि जब दोस्तों शेयर्स के अंदर इस प्रकार की बड़ी तेज़ी देखने को मिलती है और लगातार बढ़ते जाते हैं तो फिर गिरावट की एक्सपेक्टेशन करके चलनी चाहिए। अब ये बात ध्यान रखिए कि जो आज मूव निकल के आया है, क्योंकि स्टॉक के अंदर कहीं भी इतना कुछ खास एक सेलिंग प्रेशर यहाँ देखने को मिला था आज दिन के दौरान, लेकिन इसके बाद से जो बाइंग यहाँ पर आना चालू हुई, फिर स्टॉक ने वापस से देखिए तेज़ी दिखाई और कह सकते हैं दिन के हाइस की तरफ बंद हुआ। मतलब आज ऐसा हुआ था कि आज के दिन के दौरान दो तीन बार सेलिंग प्रेशर देखने को जरूर मिला था, लेकिन वो सारा सेलिंग प्रेशर दोस्तों बाइंग में क्रिएट हो गया है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि हो सकता है कि बहुत लाइकली यहाँ पर कोई बड़े फंड्स के द्वारा जो है इसके अंदर ब्लॉक डील से शेयर्स उठाए गए हों, और ये पॉसिबली है क्योंकि हमेशा हमने देखा है हाल फिलहाल में कि जब भी कोई IPO निकल के आता है तो उसके अंदर कोई फंड्स जो है वो बेसिकली बाय कर लेते हैं और यहाँ पर एक अच्छे खासे पोर्शंस को खरीदते हैं। बट ये बात जैसे मैंने कहा कि आप ध्यान रखिए कि Mankind Pharma कंपनी में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन फॉर स्पेसिफिक शॉर्ट टर्म अब दोस्तों थोड़ा सा शेयर महंगा होना चालू हो चुका है, तो कभी ना कभी तो प्रॉफिट टेकिंग आएगी। अब वो कल आती है परसों आती है, ये अपना आप में क्वेश्चन हो सकता है। कभी ना कभी का मतलब ये नहीं कि बहुत समय के बाद आएगी, कभी ना कभी का मतलब ये है कि कल या फिर परसों के अंदर मोस्ट लाइकली थोड़ी बहुत गिरावट बन सकती है। लेकिन मैं यही कहूँगा कि अगर आपका विजन मीडियम टर्म का भी ना तो इसको होल्ड करिए। उसके पीछे का कारण क्या है कि देखिए कंपनी अपने आप में बढ़िया है, और कंपनी मुझे लगता है कि जिस तरह से इंडिया के अंदर जो उनका प्रेजेंस है 95 से 97% percent of the revenues comes only from India, so undoubtedly इनका बिजनेस जिस तरह से इंडिया के अंदर चलता है, और अगर यहाँ से ग्रोथ ये इंडिया के अलावा इंटरनेशनली भी करते हैं, यहाँ पर कंपनी का प्रेजेंस इंटरनेशनल मार्केट्स में भी इंक्रीज होता है। दूसरी बात, इंटरनेशनल मार्केट्स में कह सकते हैं कि डेफिनेटली उन उन कंट्रीज़ के अंदर जहाँ पे पॉपुलेशन ठीक ठाक है, राइट, तो हमारे एशिया के अंदर ही काफ़ी सारी ऐसी कंट्रीज है, चाइना नहीं बट बाकी सारी कंट्रीज़ में देखने को मिलेगा। तो आई थिंक ये अवेयरनेस वाली बात भी है। लेकिन दूसरी बात ये भी है कि जो जिस तरह से दोस्तों इंडिया के अंदर इनका मार्केट शेयर है और वो एक्सपोनेंशियली मैं कह सकता हूँ कि पिछले कुछ साल में बढ़ा, लेकिन हाँ अब ज़रूर ये है कि इतना तेज़ी से मार्केट शेयर नहीं बढ़ रहा है, लेकिन अभी भी there are very many areas जहाँ पर आई थिंक इनके प्रोडक्ट्स बाद में बिकना चालू हो जाएंगे। और आई थिंक मार्केट्स में जिस तरह से जो प्राइसिंग भी करते हैं, और दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट बात है कि देखिए मार्जिन्स वाले बिजनेस यहाँ पर आपको फोकस में लाने पड़ेंगे, बिकॉज ये बात ध्यान रखिए कि अनडाउटेडली कॉम्पिटिशन तो इस पूरे सेक्टर के अंदर भी आने वाला है। और इंपॉर्टेंट क्या है कि दोस्तों क्या कंपनी आने वाले समय में अपने अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को संभाल सकती है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। मैं किन की बात कर रहा हूँ, मैं लॉन्गर टर्म वाले लोगों के लिए बात कर रहा हूँ। क्यों? बिकॉज दोस्तों अगर कंपनी अपने ओपीएम्स को संभाल के रख गई, क्योंकि अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को दोस्तों अगर उन्होंने मेंटेन करके चला तो अनडाउटेडली बहुत बढ़िया है। बट ये कि अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में कोई दिक्कत आती है तो फिर डेफिनेटली थोड़ा बहुत सेंटिमेंटल चेंज आता है। बट अगेन वो बहुत दूर की बात है, शॉर्ट टर्म की अगर मैं बात करता हूँ अभी तो मुझे लगता है कि थोड़ी सी ये एक्सपेंसिव हो चुका है प्राइस, क्योंकि जिस तरह की आज तेज़ी देखने को मिली है फोर्टीन हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ के ऊपर जब जाके बंद हुआ है तो ये साफ साफ दिखाता है कि हाँ थोड़ी बहुत यहाँ पर गिरावट बन सकती है, क्योंकि थोड़ी सी ज़्यादा आपको यहाँ पर मूव देखने को मिल गई। कंपनी जिस वैल्यूएशन पे लेके आई थी वन जीरो एट जीरो पे प्राइस, वो भी ठीक ठाक ही था, बहुत ज़्यादा सस्ता नहीं था। लेकिन उसके बाद जब फोर्टीन थर्टी पे स्टॉक अगर मिल रहा है करेंटली तो थोड़ी बहुत गिरावट आने की संभावना मैं मान के चलता हूँ कि आने वाली है। बट जिनका व्यू लंबी अवधि का है कि हाँ यहाँ से पाँच से दस साल तक उनको कोई फ़र्क नहीं है, उनका पैसा वाली बना लगा रहे तब भी, तो अनडाउटेडली ये कंपनी बहुत बढ़िया है, रिटर्न्स अच्छा बना के देके जाएगी। लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा, आपको समय देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अगर आज शेयर लिया तो मैं दो से तीन दिनों के बाद ये एक्सपेक्ट करता हूँ कि मेरे रिटर्न्स बहुत बढ़ जाएंगे। ना दो से तीन दिन, ना दो से तीन महीने, ये बात ध्यान रखिएगा, उसके अंदर पैसा बनता है, समय देना पड़ता है। अगर आपकी कंपनी अच्छी है तो वो अनडाउटेडली रिटर्न्स अच्छे खासे कमा के देगी। और जो वर्ड मल्टी बैगर है वो मल्टी बैगर तभी होता है जब इन्वेस्टर्स समय देते हैं। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए। Mankind Pharma की बात करें तो अनडाउटेडली एक कंपनी ने अपने आप को ग्रोथ काफ़ी दिखाई है और आई थिंक ये कंपनी ने ग्रोथ जिस तरह से किया है, मोस्ट लाइक मोस्टली तो देखिए कंपनी का जो स्टॉक है वो फैक्टर इन है, यानी जो प्राइस है जो कंपनी ने ग्रोथ दिखाई है उसी का वैल्यूएशन आज इसको मिला है। लेकिन ये बात ज़रूर है कि आने वाले समय के अंदर जिस पेस से कंपनी मान के चलिए लास्ट पाँच साल से अपने आप को ग्रो करके आई है, क्या उस पेस को मेंटेन कर पाएगी, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। अगर इस पे कंपनी ने फोकस कर लिया, कंपनी पाँच साल जो अगर आने वाले पाँच साल के अंदर उसी पेस से अगर ग्रोथ दिखाती है then it's well and good. Growth नहीं दिखाती है तो फिर देखिए डाउनफॉल की बातें बनती है। कल के लिए क्या होने वाला है, कल के लिए मुझे लगता है यही है कि शुरुआत में थोड़ी बहुत तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि स्टॉक जिस तरह से बिल्कुल डेज हाई पे जाके बंद हुआ है, बिल्कुल डेज हाई पे जाके बंद हुआ है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि कल एक बढ़िया मूव शुरुआत में आने वाला है। लेकिन उसके बाद ये बात ज़रूरी है कि अगर कल कोई गिरावट भी होती है ना तो सपोर्ट कौन सा होगा, छोटा सा सपोर्ट है, क्योंकि देखिए ज़्यादा चार्ट तो अवेलेबल है नहीं हमारे पास। लेकिन कल के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है वो यही है कि हाँ कल स्टॉक में जो लेवल्स रहेंगे ध्यान रखना है आपको, अगर नीचे में कोई गिरावट भी होती है, जो आज ये रेड कैंडल फॉर्म हुई है ना, एक बढ़िया सा सेलिंग प्रेशर जो आया था उसके बाद जो बाइंग निकल के आई, ये है दोस्तों वन थ्री सिक्स नाइन का लेवल। वन थ्री सिक्स नाइन का दोस्तों लेवल है जो आपको ध्यान रखना है। अगर वन थ्री सिक्स नाइन के बिलो ये चले जाता है तो फिर सेलिंग थोड़ी सी तेज़ हो सकती है, क्योंकि स्टॉक ने आज डेफिनेटली इन लेवल से बाइंग काफ़ी तेज़ी से दिखाई है। तो वन थ्री सिक्स नाइन, one three seven zero मान के चलिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पर काम करेगा। अगर कल कोई गिरावट आती है तो वो लेवल्स आपको ध्यान में होने चाहिए। मुझे लगता है कि पंद्रह सौ से पहले एक ना एक बार स्टॉक में डेफिनेटली आपको थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर देखने को मिलने वाला है। कल हो सकता है कि शुरुआत में आपको थोड़ा बहुत गैप अप ओपनिंग दे, बट उसके बाद सस्टेन कर पाता नहीं कर पाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आ, कल देखना, क्योंकि अगर कल वो सस्टेन कर जाता है तो इट्स अनडाउटेडली वेरी गुड, क्योंकि फिफ्टीन हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करना बहुत मुश्किल है। लेकिन ये है कि अगर कोई, कोई गिरावट होती भी है तो हमारे को पता है कि कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है जिसके बारे में हमको ध्यान रखना है। वन थ्री सेवन जीरो का, वन थ्री सेवन जीरो के अगर ये नीचे चले जाता है तो फिर थोड़ी बहुत गिरावट हावी हो सकती है। फिर बहुत सारे अभी देखिए एक यहाँ से भी आज बाइंग देखने को मिली थी, तो कुछ लेवल्स हैं, लेकिन जो आज मोस्ट इंपॉर्टेंट कैंडल फॉर्म हुई थी वहाँ पर जहाँ पे बाइंग काफ़ी तेज़ी से आती हुई नजर आई वो 1370 की है। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। जिन लोगों के पास भी आया उन लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन कि आपने आज एक अच्छा पैसा बनाया एक अच्छे IPO के अंदर। आप सबको कॉन्ग्रेचुलेशन। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.